नमश्कार इससे पहले वाले व्याख्यान में हम लोगों ने नौमी कक्षा के नाइन्थ क्लास के चैप्टर को शुरू किया था जिसका नाम था और नमश्कार सोैंदेश क्लास क्हा य। pokत्रों में फ्यान कांद में फाल किये वाले देशन क्लावे से करे चैप्ट जाज़ आपये थेंदेश का से क्वाले व्याख्यान में तक रात अन्सक्रावु दो पॉइंट डिसकस किये थे, पहला पॉइंट डिसकस किया था, कि जो पावर है वो उन लोगों के हाथ में रहना चाहिए, जो लोगों के दुआरा चुने जाते हैं, पाकिस्तान में जनरल परवेज मुशरफ के बारे में हमने पढ़ा, पॉइंट टू हमने पढ़ा, कि जो राइट है, means free and fair election होना चाहिए, किसी भी तरह का उसमें माल प्रेक्टिस नहीं होनी चाहिए, घडबड नहीं होनी चाहिए, तब ही हम उसको real democracy कहेंगे, तो इस lecture को सुनने से पहले, आपके लिए यह आवश्यक हो जाता है, कि आप लोग उस lecture को सुन ले, जिसका link मैं आप लोगों को उपर दिये दे रहा हूँ, उस link पे click करें, और आप उस lecture को सुन सकते हैं, उसके बार, दो point हमने यहां discuss किये, तीसरा point है, तीसरा point मैंने उपर लिखा है, कि देश के परतेक adult citizen को, vote डालने का अधिकार होना चाहिए, उसको एक vote डालने का अधिकार हो, और उसकी vote की एक ही value हो, means one vote, one value, मैंने यहां mention किया है, कि one vote, one value, इससे पहले वाली वीडियो में, मैंने universal adult franchise के बारे में discuss किया था, आप देखेंगे, लिख ले ना, universal adult franchise, मतलब क्या है इस बात का, कि हमारे देश के जो नागरिक है, जिनकी उम्र 18 वर्ष हो चुकी है, या 18 वर्ष से उपर है, उन सब को vote डालने का अधिकार है, और उनकी परतेक vote की एक value है, जब ऐसा होता है, कि परतेक adult citizen को vote डालने का अधिकार हो, और उनकी vote की एक ही value हो, अलग-अलग value ना हो, मैन और वोमेन की vote अलग value ना हो, दोनों को vote डालने का अधिकार हो, या वहाँ पर जितने भी ethnic group रहते हैं देश के अंदर, या जो social diversity है, जैसे की religion के नेम पर, caste के नेम पर, creed के नेम पर, सब को equality हो, इन आधारों पर vote की discrimination ना हो, उनकी vote की एक ही value हो, लेकिन बहुत सारे विश्व में देश ऐसे हैं, जो election जहाँ पर होता है, लेकिन उसके बावजूद भी, उन्हें एक vote, एक value नहीं है, उनको ये अधिकार नहीं दिया गया है, तो यहाँ पर हम, तीन देशों के बारे में बात करेंगे, साउधिय अरेबिया, Asian country है, Monarchy system है, Estonia है, Northern Europe का एक देश है, Fizi है, Asian एक country है, हम देखेंगे, कि इन देशों में, किस परकार से, परतेक वेक्ति को vote डालने का अधिकार नहीं है, और कुछ देशों में, एक वेक्ति की vote की value कम है, जबकि उसी देश के citizen की vote की value अधिक है, तो हम कह सकते हैं, कि real democracy नहीं है, साओधी अरेबिया के इतिहास पर अगर हम नज़र डालते हैं, तो हम पाएंगे, कि वहाँ पर women के साथ बहुत discrimination होता है, महिलाओं के साथ बहुत भेदभाव होता है, वहाँ पर 2011 तक, किसी महिला को vote डालने का अधिकार नहीं था, सारे अधिकार आदिमियों के पास, देख जगह मैंने पढ़ा भी था, कि अभी भी साओधी अरेबिया में, दो महिलाओं की टेस्टेमनी, एक man के बराबर होती है, यानि कि एक व्यक्ति जो बात कह रहा है, उसकी value दो महिलाओं के बात के बराबर है, इसका क्या मतलब हुआ, कि women के साथ discrimination किया जाता है, 2011 से पहले साओधी अरेबिया में, महिलाओं को vote डालने का अधिकार नहीं था, इसका क्या मतलब है, कि वो real democracy नहीं है, दूसरा है, एस्टोनिया, Northern Europe का एक जो देश है, वहाँ पर बहुत सारे आथिनी groups रहते हैं, कुछ group majority में हैं, कुछ minority में हैं, अचा majority और minority क्या होता है, किसी देश में, 50 परतीशत से ज़्यादा, जो group होता है, जिनकी संख्या होती हैं, वो तो majority में होते हैं, और दूसरे जो हैं, जो 50 परतीशत से कम होते हैं, उनको minority में कहा जाता है, बहु संख्याद और अलप संख्याद, देखिए, एक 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 जामपल से समझते हैं, भारत में जो हिंदू धरम के लोग हैं, हिंदू रिलिजन के जो लोग हैं, वो majority में हैं, दूसरी तरफ जो इसलाम धरम के हैं, बौध हैं, जैन हैं, क्रिशन्स हैं, वो सब minority में हैं, तो इसी तरह से एस्टोनिया में, जो एक minority group है, Russian minority group, उनको vote डालने से रोका जाता है, उनको हरैश किया जाता है, हाला कि वो उसी देश के नागरिक हैं, पर क्योंकि Russian minority हैं, अलब संख्यक हैं, इसलिए उनको परावरी का दरजा नहीं दिया जाता, अगली तरफ है Fizi, एक Asian country है, Fizi में दो तरह के Fizi हैं, आप देखेंगे, एक Fizi है जो Indigenious Fizi है, जो Fizi वही पर पैदा हुआ, वही पर रहता है, और दूसरी तरफ वो Fizi है, जो किसी भी कारण से, इंडिया से, माइगरेट होकर के, Fizi में गया, जिसको Indian Fizi बोला जाता है, उन दोनों की जो वोट होता है, उनकी वैल्यू में फरक है, मतलब, जो Indigenious, वहां का जो लोकल Fizi है, जो वही पर पैदा हुआ है, उनकी वोट की वैल्यू कुछ ज़्यादा है, और जो Fizi, इंडिया से माइगरेंट होकर के गए हैं, जिनको Indian Fizi कहा जाता है, हालां की, वे वहां के नागरिक हैं, लेकिन उसके बावजूद भी, उनका जो वोट का अधिकार है, वो इंडिजीनियस Fizi से कम है, तो हम कह सकते हैं, कि रियल डेमोक्रेसी नहीं है, अब ये पॉइंट 3 के लियर हो जाता है, कि जो रियल डेमोक्रेसी है, उसमें देश के परतेग एडल्ट सेटिजन को, वोट डालने का अधिकार है, election contest करने का अधिकार है, उसकी एक वोट की एक value है, और अगर ऐसा नहीं है, तो वो रियल डेमोक्रेसी नहीं है, इसके बाद जो हम fourth point करने जा रहे हैं, उस पे नज़र लगाएंगे, this is the fourth point of what is democracy, why democracy, इस fourth point में ये बताने का परियास किया है, कि एक democratic government वो होती है, जो constitution में दिये हुए, जो powers हैं, उनके अनुसार काम करती हैं, मतलब जो उनकी शक्तिया होती हैं, constitution के दोरा limit होती हैं, controlled होती हैं, यहां तक कि जो citizens के right हैं, वो भी समिधान के नुसार उन्हें दिये जाते हैं, तो और government ये एक democratic क्या सकते हैं के rule है, democracy की characteristic है, कि जो power of the government is limited by the constitution, it means there must be a constitution, a well-defined constitution according to which a country should govern, in the constitution it must be mentioned that the power of the state, power of the country, so that they will work according to the constitution, their power should be limited, they will not start exploiting the citizen of the country, other way, citizen also have certain rights, which is clearly mentioned in the constitution, no one can deny their right, but this is the characteristic of a democratic country, but there are certain countries in which, although elections are taking place, although they are democratic country by words, but basically they are not behaving like a democratic country, so let's start discussion about Jimbabwe, Jimbabwe attained its independence in 1980, 1980, 1980 में Jimbabwe को आजादी मिली, तब से लेकर के white minority के इंदर थे, ठीक है, कॉलोनी था, और Jimbabwe को जब से आजादी मिली, तब से ZANU, Jimbabwe African National Union, पेटोटिक, फ्रेंट, ये एक political party वहाँ पर है, जिनके लीडर है, Robert Mugabwe, वो बहुत popular है, लेकिन जो वहाँ पर, माल प्रेक्टिस करते हैं, जो dirty tricks अपनाते हैं, जिनकी वज़े से, Jimbabwe को, real democracy नहीं कहा जा सकता, उन में से कुछ है, very first, कि वहाँ के constitution को, समिधान को, बाहर बाहर change किया जाता है, जैसे ही Robert Mugabwe को, President of Jimbabwe को, ऐसा लगता है, कि उनकी शक्तियों को, किसी भी परकार का खत्रा है, या उनकी शक्तियां, कहीं से भी कमजोर हो रही हैं, तो वो समिधान में change करके, अपने आपको फिर से powerful कर लेते हैं, So, from the independence, till today, the constitution has been changed several times, that has been amended according to the Robert Mugabwe, to empower the Robert Mugabwe, उसको और शक्तिशाली करने के लिए, वहां के constitution को बार-बार amend किया जाता है, which is not the right way in a democratic country, उसके अलावा, जो opposition party हैं वहां पर, जो भी opposition party हैं, उनको हरैश किया जाता है, उनको demoralize किया जाता है, निरुत्साहित किया जाता है, कि वो एक दल ऐसा ना खड़ा कर दें, जो Robert Mugabwe के competition में आ जाए, तो हर तरहां से उनको down किया जाता है, उनकी जो activities हैं, जो rallies हैं, जो भी उनका protest होता है, उसको destroy किया जाता है, यहां लिका है, meeting को disrupt किया जाता है, उसके अलावा, सरकार के विरुद्र, किसी को भी, protest करने का, demonstration करने का अधिकार नहीं है, और अगर लोग वहां करते हैं, वो illegal है, समिधान के विरुद्र है, और उनको हर तरहां से दबा दिया जाता है, no right, किसी को भी right नहीं है, कि वहां की government को criticize करें, क्योंकि एक spy system है, वहां की गुप्चर विभाग है, कि जो भी government को, president को, सरकार को, किसी भी तरहां से अलोचना करेगा, criticize करेगा, तो उसको अधिकार नहीं है, उसको जेल में डाल दिया जाएगा, पूरे media को control किया हुआ है, print media है, newspaper है, television है, सब पे control है, कोई भी media, दूसरी party को favor नहीं करेगा, और उनकी party, Z.A.N.U.P.F. को, किसी भी तरहां से disregard नहीं करेगा, disrespect नहीं करेगा, कोई भी news, उनके खिलाफ चलाने के आदेश नहीं है, यहां तक कि, जो court है, court का जो judgment है, अगर वो government के against जाता है, court का judgment against जाता है, तो government उसको मानने के लिए बाद्ध नहीं है, उसको ignore कर सकती है, तो you can imagine, when the judiciary is not independent, then how you can say, democracy is followed in the Jimbabwe, when the citizens do not have the right to raise the voice against the existing government, democracy is not there, when the media is controlled, media is not allowed to show what is happening in the world, what is happening in the country, the wrong done by the government, if the media is controlled, not having right, that is not real democracy, political parties, any of the political party, which will stand in front of Robert Mugave, president, then that will be harassed, all the measures will be taken to disrupt the meetings, to disrupt the rallies, etc., so you can say, in Jimbabwe, although elections are taking place, a democratic form of government is there, but in real sense, no real democracy exists in Jimbabwe, this is the point for democratic government, government may, government ki power ko limit hona chahiyye, citizens ko right milna chahiyye, constitution ke according us ko work karna chahiyye, ye fourth point hai, iske baad hum loog discuss karenge, okay, let's conclude the chapter, I have written certain things, you just have a look upon it, now, this is the last part of this chapter, see, conclusion, if you have heard me very carefully, अगर आप लोगोंने मुझे ध्यान से सुना है, तो आप पाएंगे, कि democracy के बारे में, आपके पास इतना material है, कि आप उस पे एक note लिख सकते हैं, आप कहीं पर group discussion में हिस्सा ले सकते हैं, आप exam में आए हुए सभी questions का जवाब दे सकते हैं, देखिए, definition में भी इस बात को कहा गया था, democracy है क्या, democratic form of government है, जिसमें rulers को, representatives को, देश की, जनता के द्वारा, election के through, elect किया जाता है, तूसरा, free and fair election है, सब को vote डालने का अधिकार है, सब को election contest करने का अधिकार है, तीसरा, सभी को बराबर की choice और opportunity मिलती है, चाहे वो employment में हो, या किसी और चीज में हो, सभी के सभी, सविधान के सामने, rules के सामने, लोग के सामने equal है, किसी भी आधार पर, चाहे वो धरम के आधार पर हो, भाशा के आधार पर हो, कास्ट, क्रीड के आधार पर हो, जाती के जाता है government is also not allowed to exploit the citizens government how to work according to the need and requirement of the people government is accountable if government is not working properly in the next election the people will show them the mirror उनको आइना दिखाया जाएगा उनको हराया जाएगा इसका मतलब क्या है जो real power है वो लोगों के हाथों में होती है एक proper constitution होता है constitution के according ही government run करती है constitution के अधार पर ही सभी तरह के decision लिये जाते हैं यूँ कह सकते हैं कि सविधान सबसे ज़्यादा powerful होता है सविधान government की शक्तियों को भी control में करता है सविधान ये देखता है कि नागरिकों को अधिकार मिले हैं के नहीं मिले हैं इनके अलावा भी आप पूरे वीडियो में से बहुत सारी बाते यहां पर निकाल सकते हैं और constitution या democracy के बारे में खास करके परज़त अंदर के बारे में democracy के बारे में आप उनकी खासियत लिख सकते हैं कई बार सवाल आता है कि अब इतनी सारी खासियत है क्या कोई demerit भी है क्या कोई negative aspect भी है democracy का तो आप देख सकते हैं कुछ एक परियास किये हैं हलांकि बहुत सारी खासियत हैं अगर real sense में democracy लागू हो जाए तो परतेक देश जो democratic country है उसके परतेक नागरिक को बराबर की सुधाय मिल जाएंगी लेकिन मुझे जो लगता है किसी भी देश में परजात अंतर की जो real expectations हैं वो पूरी नहीं हो रही हैं इस वज़े से देश के परतेक नागरिक के पास democracy का benefit नहीं पहुँच रहा है कारण है leaders keep changing पांस साल के बाद तो change होते ही होते हैं कई बार बीच में भी हो जाते हैं by term election होता है, mid term election होता है और वो उन्होंने जो policy बना रखी होती है long term के लिए जब वो change हो जाते हैं जो नया leader आता है वो अपने हिसाब से काम करता है इसका मतलब जो policy बनाने के पीछे जो उदेश्य था, objective था वो बीच में ही रह जाता है आने वाला leader अपने हिसाब से लगाता है दूसरी बात, जो decision है उसको लेने में delay होता है हाला कि इसके पीछे कारण है positive aspect है कि पहले वो discuss होता है लोग सभा में, राज्य सभा में प्रेजिडेंट के पाश जाता है combine session भी बैठता है लोगों से सलह ली जाती है media में आता है लोगों से उनके views पूछे जाते है तब जा करके कहीं कोई policy या कोई decision लिया जाता है हाला कि यह negative aspect है कि तुरंट decision नहीं लिया जाता क्योंकि इसके पीछे बहुत सारे लोग होते हैं जो बैठ करके, negotiation करके discussion करके, निर्ने लेते हैं but it can be, this is the negative aspect of democracy it delays in decision making corruption, I think there is no need to tell you about corruption as a negative aspect of democracy you can see several leaders, they are making huge money by indulging themselves in the corrupt things they are not doing as per the need and aspiration of the people they are not working as per to the constitution rules they are not performing their duty well that's why we can say this is the negative aspect of democracy if democracy is not able to control upon corruption in my view, the democracy is of no use heredity, you will find आपको मिलेगा कि राजा का बेटा राजा एक कोई मंत्री है बड़ा वो अपने बेटे को भी प्रमोट करता है पार्टी की टिकट उसको दिलवाता है वो भी संसर तक पहुंचता है वो भी legislative assembly तक पहुंचता है जो छोटे worker होते हैं या जो और जो लोगे रोयोग होते हैं वो नीची रह जाते हैं उपर तक नहीं आपाते हैं इसलिए democracy का एक loophole है उसके अलावा dirty tricks हमने जिंबावे के concept में हमने मेक्सिको concept में हमने इतनी साई dirty tricks देखी हैं जिनकी वज़ा से जो real leader हैं वो politics में आते ही नहीं हैं this is the negative aspect of democracy so this is entire thing about democracy I have defined what we mean by democracy the difference between democratic country and non democratic country and then with the help of example I have described which one is the real democracy what should be the characteristics what should be the real sense of democracy one example I have taken of Pakistan then China and Mexico you will read the literature you will find it very easy then we have discussed about Mexico Estonia, Fizi, Saudi Arabia China so आपको अब करना क्या है आपको भुक पढ़ना है लिटरेचर पढ़ना है आपको समझ में आएगा पका आएगा नहीं आता है तो आप नीचे comment box में लेखिये अगली अगली lecture में मैं उसको पूरा कर दूँगा अगले वेखियान में मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद जैभारत